Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कश्मीर इशूज़ के बारे में। सो, इस लेक्चर में हम डिटेल से जानेंगे आखिर इस कश्मीर इशूज़ की जो हिस्ट्री क्या है, आखिर क्यों ये कश्मीर इशू इतना इंटरनेशनली फेमस मतलब इन एकदम न्यूज़ में रहता है, क्यों आखिर पाकिस्तान और इंडिया के बीच में ये सब चीज़ें चल रही हैं। सो सो पूरा डिटेल्स में जानेंगे, पूरी हिस्ट्री Kashmir Issue Kashmir issues के बारे में जानेंगे, आखिर ये इशू कहाँ से स्टार्ट हुआ और कहाँ जाके अब ये अभी इसकी प्रेजेंट कंडीशन क्या है, तो ये भी जानिए। और इसके अलावा इसमें इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन एक टेक्निकल टर्म है जो साथ में जो कश्मीर के जो किंग थे उसके उनके साथ हुई थी, सो उसके बारे में भी जानेंगे। सो इस लेक्चर में देखेंगे। और इस सो इस लेक्चर में देखने से पहले ये है जम्मू जम्मू एंड कश्मीर का ये मैप, पुराना मैप जो नाइनटीन एट्टी वन वाला है, तो इसमें देखिए jammu kashmir का पूरा इलाका है, तो ये लद्दाख वाला इलाका है, ये कश्मीर है, ये आज़ाद कश्मीर है जो बांट रखा है जो पाकिस्तान की तरफ अभी है, ये नॉर्दर्न एरिया है जिसमें बल्टिस्तान आ जाता है, ये गिलगित एजेंसी है, गिलगिस्तान वाला एरिया आ जाता है, ये शक्सगम वैली है जो पाकिस्तान ने चाइना को दे दी थी, और ये अक्साई चिन है जो चाइना के पास अभी फ़िलहाल है, जो उसने इंडिया से नाइनटीन सिक्सटी जो वॉर के टाइम पे जब ले ली थी, और ये लद्दाख का लद्दाख एरिया वाला टाइम है, और ये जम्मू वाला, और यहाँ पे ये अफ़गानिस्तान जो इंडिया से टच करता है, ये पाकिस्तान, ये चीन एरिया। सो इस चीज़ को आप जानिए। अब ये रिसेंट का मैप है जो आर्टिकल थ्री सेवन जो जो आर्टिकल थ्री सेवेंटी है उसको रिपील कर दिया था, तो उसके बाद अब ये नया मैप है। सो ये इतना हिस्सा ये है jammu kashmir का पूरा, और ये पूरा है इसको बना दिया है लद्दाख। सो अब ये दोनों स्टेट्स ना होके अब ये है पूरी union territory. So jammu kashmir भी यूटीज़ है और लद्दाख भी यूटीज़ हैं। सो इस चीज़ को आप जाना कि अब प्रेजेंट में जो सिचुएशन है तो उसके बेसिस पर वही है कि आर्टिकल जब थ्री सेवेंटी हटा गया तो जो पूरे एक स्टेट को मतलब बीच में तोड़ के यूटीज़ बना दिया गया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, और आप UPSC Library को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो हिस्ट्री देखें तो कश्मीर काफ़ी, मैं कश्मीर को हिस्ट्री में देखा जाए तो कश्मीर ऐसा नहीं है कि किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन या पर्टिकुलर किसी कंट्री किंग के अंडर रहा हो, तो उस सो कश्मीर को सभी का सभी ने मतलब कंट्रोल किया है, मतलब उस सभी के अंडर आया। लाइक पहले तो कश्मीर में जो एरिया लाइक गिलगित हो गया, जम्मू, लद्दाख, ये सब तो उसके आसपास के एरिया में, तो सभी ने उसके ऊपर मतलब कंट्रोल किया। लाइक हिंदू रूलर्स भी हैं, मुस्लिम रूलर्स भी हैं, सिख्स भी हैं, ब्रिटिशर्स भी हैं। तो इंडिया में जैसा कहा जाता है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सो सभी ने कश्मीर के ऊपर ऊपर पूरा अपना कंट्रोल किया है, कब्जा मतलब उनके अंडर रहा है कश्मीर। सो ड्यूरिंग सो अब स्टार्टिंग से देखा जाए during the period before AD मतलब थाउजेंड एडी से पहले पहले देखा जाए कश्मीर एक मतलब बुद्धिज्म और हिंदूज का वो एक इम्पोर्टेंट सेंटर था। सो कश्मीर स्टार्टिंग में बुद्धिज़्म और हिंदूज का थाउजेंड एडी से पहले देखा जाए तो एक इम्पोर्टेंट सेंटर था बुद्धिज़्म और हिंदुज़्म का। So many dynasty like Gunaditya, Karkota, Lohar and so ये डायनेस्टी ने कश्मीर के ऊपर रूल किया और उसके आसपास के एरिया के जो भी नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया के आसपास के एरिया है उनके ऊपर भी इन डायनेस्टी ने रूल किया है। सो, इसके अलावा जो हिंदू डायनेस्टी थी उन्होंने उसका जो रूल था वो तेरह सौ उनतालीस तक वो एक्सटेंड है, ये इतनी हिंदू डायनेस्टी ने रूल किया है। सो, इसके बाद आ जाती है मुस्लिम डायनेस्टी है, मुस्लिम रूल स्टार्ट होने लगा जिसको सामिर डायनेस्टी, सामिर डायनेस्टी बोला जाता है, जिसको सामिर डायनेस्टी का सामिर जिसने वो पहला रूलर था मुस्लिम रूलर। सो इस चीज़ को याद रखना, कश्मीर में पहला मुस्लिम रूलर था सामिर। सो इसके बाद फिर स्टार्ट होने लगता है अकबर का। सो अकबर कश्मीर के ऊपर अपना कॉन्क्वर कर लेता है एट फिफ्टीन एट्टी सेवन में और इसको मुगल एम्पायर का एक पार्ट कर लेता है। और इसके बाद अकबर के बाद आ जाता है अकबर औरंगज़ेब। सो औरंगज़ेब इसके औरंगज़ेब के अंडर अपने एम्पायर के अंदर इसको लेके आता है। सो अकबर, सो इसके बाद अकबर हो गया, फिर औरंगज़ेब हो गया। सो औरंगज़ेब के बाद जो, जो भी उसके जो सक्सेसर थे वो काफ़ी वीक रूलर्स थे। सो वो सो जो, जो वीक रूलर थे तो पूरे के पूरे अपने एम्पायर जो था उसको संभाल नहीं पाए। सो उसके बाद जो भी आते थे उसको अपना एम्पायर तोड़ देते। सो सो औरंगज़ेब के बाद जो भी वीक रूलर के बाद जो भी आया, फिर कौन आए थे, फिर अकबर, वो अफगान आए, फिर सिख्स, डोगरा। सो इन तीन डायनेस्टीज या इन तीन लोगों के अंदर बाद में कश्मीर रहा। सो सबसे पहले अफगान के बाद रहा। सो अफगान में देखा जाए तो सत्रह सौ बावन में कश्मीर सीज हो गया, मतलब किसके अंडर आ गया, अफगान रूलर जो कौन था, अहमद शाह अब्दाली। सो इसके सबसे पहले किसके अंडर आया, अहमद शाह अब्दाली के बाद। सो अफगान दुर्रानी एम्पायर के अंदर ये आ गया कश्मीर फ्रॉम द सत्रह सौ पचास से लेके अंटिल एटीन नाइनटीन के अंडर इतने टाइम तक ये इनके बीच में रहा अफगान रूलर के। इसके बाद फिर सिख डायनेस्टी आ जाती है। सिख के अंदर under the Ranjit Singh. So Ranjit Singh के अंदर ये आ जाता है कश्मीर रीजन। और बाद में फिर सो जैसे ही आ जाता है सो इसमें मुस्लिम रूलर की जो मुस्लिम रूल था वो एंड हो जाता है under the Ranjit Singh. Then इसके अलावा by the early nineteen century, so nineteen century के अर्ली में देखा जाए तो Sikh Sikh under Maharaja Ranjit Singh took control the Kashmir, ये पहले बता दिया। So he had earlier annex Jammu, और इसके पहले वो जम्मू को एनेक्स कर चुके थे। Then the Sikh rule Kashmir until the they were defeated by the British. So उनका रूल जब तक रहता जब तक वो ब्रिटिश के द्वारा डिफीट नहीं किए जाते थे। और कौन से वॉर में, फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर में। सो इस चीज़ को याद रखना, जो सिख वॉर, जो सिख डायनेस्टी, जो सिख रूल है कश्मीर में कब एंड होता है, फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर में, जो कब हुई थी एटीन फोर्टी सिक्स में। सो इस चीज़ को, टाइमिंग को और पूरा ये फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर को आप याद रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। देन इसके बाद After that Kashmir became a princely state of the British Empire under the Dogra dynasty. इसके बाद को क्या हो जाता है, कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट बन जाता है ब्रिटिश एम्पायर के अंदर, अंदर डोगरा डायनेस्टी। सो ये होता है ब्रिटिश एम्पायर के अंदर, बट होता है डोगरा डायनेस्टी जो कि ब्रिटिश एम्पायर के अंडर होती है। सो प्रिंसली स्टेट बन जाता है। देन इसके अलावा प्रिंसली स्टेट में कौन होता है, महाराजा गुलाब सिंह जो डोगरा डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, वो एक ट्रीटी साइन करते हैं, treaty of Amritsar with the British East India Company in 1846। So 1846 में डोगरा डायनेस्टी के किंग होते हैं गुलाब सिंह, वो ट्रीटी साइन करते हैं treaty of Amritsar British East India Company के साथ। सो, इस ट्रीटी के अंदर है कि ही paid 75 lakh to East India Company, वो ईस्ट इंडिया कंपनी को सेवेंटी मतलब 75 लाख वो पेड कर, पे करते हैं ब्रिटिश एम्पायर को, ईस्ट इंडिया कंपनी को इन 1846 में, in exchange of the Kashmir and some other area, in area के बदले में। सो, इसी वजह से सो, इस कारण उनके अंडर ये एरिया रहता है। देन इसके अलावा Jammu Kashmir as a single entity was unified and founded 1846। जैसे ही वो पेड करते हैं तो jammu kashmir एक सिंगल एंटिटी बन जाती है। सो, इस पॉइंट को आप याद रखना। देन इसके बाद जोरावर सिंह जो कि जनरल होते हैं डोगरा आर्मी में, later had many campaigns in northern like, मतलब इसके डोगरा आर्मी के अंदर वो काफ़ी सारे वॉर लड़ते हैं लाइक, और उनके अंदर काफ़ी सारे एरिया कैप्चर किया जाता है लाइक लद्दाख वाला हो गया, बल्तिस्तान हो गया, गिलगित, हुंजा, यागिस्तान। सो ये छोटे छोटे एरिया को अपने अंदर संभाल लेते हैं, मतलब अंदर, अंदर कंट्रोल में ले आते हैं और फिर इस बाद में पूरा एरिया कर लेते हैं स्मॉलर प्रिंसिपलिटी। सो अपने एरिया को जब एक्सपेंड करते हैं डोमिनेंस बाय महाराज गुलाब सिंह के अंडर, जोरावर सिंह जो कि जनरल होते हैं डोगरा आर्मी में। सो इस पॉइंट को भी याद, याद रखना। सो जब पार्टीशन का टाइम आता है तो क्या होता है, सो पार्टीशन, अब ये पार्टीशन वाला टाइम आ जाता है 1947 वाला। So during the partition of time British India 1947 and Jammu Kashmir जो कि प्रिंसली स्टेट होता है। सो इस चीज़ को याद रखना, इस टाइम में jammu kashmir एक प्रिंसली स्टेट होता है। सो ब्रिटिश रूल जैसे ख़त्म होता है, British rule in India subcontinent ended 1947। जैसे हम सबको पता है कि 1947 ब्रिटिश रूल एंड हो जाता है with the creation of new state. So इसमें न्यू स्टेट क्रिएट होते हैं, पहले the dominion of Pakistan and India. So Pakistan और इंडिया यहाँ पे क्रिएट होते हैं as the successor states of British India. So British, so ये होता है, सो ब्रिटिश ना सभी प्रिंसली स्टेट को बोलता है कि या तो आप पाकिस्तान को जो, मतलब वो बोलता है कि आपके पास खुद की चॉइस है, आप या तो पाकिस्तान ज्वाइन कर सकते हैं या इंडिया ज्वाइन कर सकते हैं, और या आप रिमेन इंडिपेंडेंट, मतलब या आप इंडिपेंडेंट भी रह सकते हैं। ये ब्रिटिश ने सभी प्रिंसली स्टेट्स को अपना ये बोल दिया था। तो सो इसके बाद जो कश्मीर के जो रूलर हैं इस टाइम में महाराजा गुरु हरि सिंह, महाराज इस टाइम में कौन होते हैं, महाराजा हरि सिंह। सो इन इस नाम को ध्यान रखना, ये बाद में काफ़ी न्यूज़ में रहेंगे, मतलब न्यूज़ में क्या इनके बारे में थोड़ा और पढ़ा जाएगा। सो जो भी इसके महाराजा हरि सिंह होते हैं, ग्रेट ग्रैंड सन ऑफ महाराजा गुलाब सिंह, मतलब ग्रेट ग्रैंड सन होते हैं महाराजा गुलाब सिंह के 1947 में। सो <clears throat> ये हिंदू रूलर होते हैं जो वो रूल किसके ऊपर करते हैं, मेजोरिटी मुस्लिम प्रिंसली स्टेट के बारे में। सो मुस्लिम मेजोरिटी प्रिंसली स्टेट होता है और ये हिंदू रूलर होते हैं। सो इस पॉइंट को भी याद रखना। So he did not want, so इनका मानना है कि वो, वो ये बोलते हैं कि he did not want merge with the India Pakistan. वो बोलते हैं कि मुझे इंडिया और पाकिस्तान के साथ मर्ज नहीं होता, और उसका एक रीज़न भी देते हैं, बिकॉज बोलते हैं कि he expected that the states Muslim would be unhappy with accession to India. वो बोलते हैं कि जो, जो, जो हमारा जो स्टेट है वो मुस्लिम स्टेट है, तो वो अनहैप्पी होगा इंडिया के साथ, साथ होके। और एक और रीजन ये देखिए, and the Hindus and Sikhs would become vulnerable if he join Pakistan. मतलब वो दोनों पॉइंट देते हैं कि जो मुस्लिम हैं वो इंडिया के साथ अनहैप्पी होंगे और जो हिंदू और सिख्स हैं वो पाकिस्तान के साथ वर्नेबल महसूस फील करेंगे। सो ये दोनों पॉइंट देते थे, इसी वो बोलते हैं कि हम किसी के साथ नहीं नहीं हम इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं। So Hari Singh try to negotiate with India and Pakistan to have independent status to her for his state. So Hari Singh जो हैं रूलर, वो इंडिया पाकिस्तान का नेगोशिएट करते हैं, बोलते हैं कि मुझे इंडिपेंडेंट स्टेटस दे दो, मैं अपना मतलब दे दो क्या, मतलब वो बोलते हैं कि मुझे इंडिपेंडेंट रहना है, मैं किसी के साथ नहीं जाना, सही ये बोलते हैं। सो इसके अलावा, सो इसके बाद ही ऊपर proposal of standstill agreement. So इस एग्रीमेंट के बारे में याद रखना, स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट दोनों के कंट्री, तो इंडिया और पाकिस्तान के साथ दोनों साइन करते हैं। ही प्रपोज, मतलब पहले तो वो प्रपोजल देते हैं both the dominion and pending final decision of the state accession. मतलब स्टैंड, स्टैंड एग्रीमेंट का मतलब ये है कि जो स्थिति जो पाकिस्तान और इंडिया के साथ है जो कश्मीर की, वो यथावत रहेगी, मतलब जो पहले थी वो अभी रहेगी, हम आपके साथ ट्रेड भी करेंगे, बाकी और जो बिजनेस डील है या जो ट्रेड, ट्रेड है वो सब चलता रहेगा, बस हम इंडिपेंडेंट रहेंगे और बाकी आप दोनों के साथ जो सेम चीज़ चल रही है वो करते रहेंगे। सो ये है कि जो कंडीशन है वो सेम रहेगी, बस ये है कि हम इंडिपेंडेंट रहेंगे। सो इसमें ये स्टैंड, स्टैंडस्टिल एग्रीमेंट का ये कहना है। सो अगस्त बारह नाइनटीन फोर्टी सेवन में prime minister of Jammu and Kashmir sent identical communication to government of India and Pakistan से हो गया। सो इस उन्होंने ये बोल दिया। सो पाकिस्तान, सो कट कर देना स्टार्ट। सो पाकिस्तान इस स्टैंडर्ड एग्रीमेंट को ऑफ जो ऑफर दिया था उसको तो वो पाकिस्तान एक्सेप्ट कर लेता है और बोलता है sent communication to J and K prime minister August fifteen nineteen forty seven. मतलब पाकिस्तान उस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लेता है, ये इसमें बोला। बट इंडिया है, इंडिया एडवाइस देता है कि आप एक बार इस बार इस बारे में सोच सकते हैं, मतलब जो कश्मीर के बारे में जो, जो किंग था, जो रूलर था, इंडिया बोलता है आप इस बारे में एक बार सोच सकते हैं और फर्दर आगे डिस्कशन करने के लिए दिल्ली में उसको कोई भी एक रिप्रेजेंटेटिव को बुलाया जाता है टू दिल्ली। सो ये इंडिया का था, मतलब इसमें ये पॉइंट है कि पाकिस्तान तो एक्सेप्ट कर लेता है बट इंडिया अभी कहता है कि अब थोड़ा और डिस्कशन करते हैं इस, इस चीज़ के बारे में। So after the standstill agreement, so इस एग्रीमेंट होने के बाद पाकिस्तान इसको, Pakistan though and enter into stand agreement with the Jammu and Kashmir, so इसको तो एक्सेप्ट कर लेते तो ये बोला है, बट बाद में पाकिस्तान इस एग्रीमेंट को ब्रोक कर देता है। सो यहाँ से पता चलता है पाकिस्तान एक बदतमीज बच्चे की तरह जो पहले चीज़ हाँ हाँ करता बाद में मना कर देता। सो इस एग्रीमेंट को बाद में ब्रोक कर देता है, इस स्टैंडस्टिल एग्रीमेंट को, by sponsoring a tribal militant attack in Kashmir October. अब और ये अटैक कब होता है? अक्टूबर 1947 में। सो पाकिस्तान एग्रीमेंट को ब्रोक करके जो ट्राइबल जो मिलिटेंट अटैक होता है कश्मीर में उसको स्पॉन्सर करता है और उस अटैक को करवाता है अक्टूबर 1947 में। सो जो ट्राइबल सो पश्तून ट्रेडर्स, पश्तून जो पश्तून जो रेडर्स होते हैं पाकिस्तान की तरफ से, वो इन्वेड करते हैं कश्मीर को अक्टूबर 1947 में और कंट्रोल ले लेते हैं एक बड़े लार्ज एरिया पर, उनका कंट्रोल हो जाता है। सो इस चीज़ को देखते हुए हरि सिंह जो रूलर होते हैं वो अपील करते हैं गवर्नर जनरल फ्री इंडिया, मतलब जो फ्री इंडिया के जो गवर्नर जनरल होते हैं लॉर्ड माउंटबेटन, उनके साथ वो उनको अपील करते हैं और असिस्टेंट के लिए बोलते हैं। सो, इस चीज़ को देखते हुए इंडिया, इंडिया मतलब इस अश्योर करता है कि हम आपकी हेल्प करेंगे, बट एक कंडीशन के ऊपर करेंगे, क्योंकि जब तक आप करेंगे कि हरि सिंह जब should a Simon को इस साइन करना पड़ेगा इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन इस सो सो जैसे मैं बताया कि इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन, सो इस इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन में ये हो जाता है कि जो jammu kashmir इंडिया का पार्ट हो जाता है। So Maharaj Hari Singh signed a instrument of accession with India in 1947। So इस पॉइंट को याद रखना। सो यहाँ पर कश्मीर इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन साइन कर लेता है इंडिया के। So it also agreed that the once the situation normalise the views of the people J and K will be ascend about their future. So यहाँ से कश्मीर इंडिया का पार्ट बन जाता है बिकॉज ये इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन साइन कर ले किया जाता है कश्मीर के रूलर के द्वारा 1947 में। सो इस चीज़ को आप याद रखना है, यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। सो इसी से पता चलता है कि कश्मीर इंडिया का एक लीगली पार्ट हो जाता है। सो ये उस दिन उस टाइम का न्यूज़पेपर भी है, तो इसमें भी लिखा हुआ है कि Kashmir accede to the India. So Kashmir India की जो भी है उसको मान लेता है और plebiscite soon on ruler decision, उस जो इंस्ट्रूमेंट एडिशन लिखा होता है, सो ये इसमें बोला गया है न्यूज़पेपर के बारे में। सो इसके अलावा जब ये साइन होने के बाद as soon as the accession document were sign, जब वो डॉक्यूमेंट्स है वो साइन हो जाते हैं, the Indian arm force took over the stage to repulse Pakistan supported tribal assault. जैसे ही वो एग्रीमेंट साइन हो जाता है तो इंडिया की जो आर्म फोर्स है वो उस वाटर फील्ड मतलब उस वॉर फील्ड में जाती हैं और जो पाकिस्तान की जो सपोर्ट, पाकिस्तान की सपोर्ट जो ट्राइबल असॉल्ट जो हैं, जो, जो फोर्स थी पाकिस्तान की, उसको पीछे धकेलती हैं। जो ट्राइबल असॉल्ट था उनको पीछे धकेलती हैं जो उसको पाकिस्तान स्पॉन्सर कर रहा था।
सो, इसके अलावा India and Pakistan force thus fought their first war over the Kashmir 1947। So इसको, इसको इंडिया पाकिस्तान की फोर्स को फर्स्ट वॉर माना जाता है जो कश्मीर के ऊपर लड़ी जाती है 1947 1948 में। सो इस चीज़ को याद रखना। सो, यहाँ से इंडिया जो पाकिस्तान की जो सपोर्टेड जो ट्राइबल मिलिटेंट थी वो कश्मीर से तो कश्मीर से तो वहाँ से हटा देता है, but one of the part of state जो मतलब स्टेट का जो एक पार्ट था वो पाकिस्तान के कंट्रोल में आ जाता है। सो यहाँ से थोड़ा बहुत ये पाकिस्तान के कंट्रोल में आ जाता है। और इसके अलावा India claim that this area is under, under illegal occupation, और बोलता है जो एरिया है जो इलीगल ऑक्यूपेशन है जो पाकिस्तान के द्वारा किया गया क्या है। सो बट पाकिस्तान बोलता है कि उस एरिया को क्या बोलता है, आज़ाद कश्मीर बोलता है, जो मैंने पिक में दिखाया था आज़ाद कश्मीर उस एरिया को बोलता है। बट इंडिया हाउएवर उसको आज़ाद कश्मीर तो मानता नहीं है, बट उसको इंडिया क्या बोलता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जिसको पीओके बोलते हैं। सो, पाकिस्तान क्या बोलता है, आज़ाद कश्मीर, इंडिया क्या बोलता है, POK, for the area of Kashmir under the control of Pakistan. So ये पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है। सो, अब ये इशू आ जाता है यूनाइटेड नेशन में। So India referred the dispute to United Nation Security Council on 1 January 1948। इस डेट को याद रखना, डायरेक्टली एग्जाम में पूछी जाती है। सो, इस डेट को पाकि-, उस, इस डेट को इंडिया इस डिस्प्यूट को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी, सिक्योरिटी काउंसिल में ले जाता है। So following the setup of the United Nation Commission, so इस चीज़ को देखते हुए यूनाइटेड नेशन एक कमीशन स्टैब्लिश कर देता है, क्या नाम होता है, United Nation Commission for India and Pakistan. So ये कमीशन का नाम होता है on the unity on UN Security Council resolution, और एक रेजोल्यूशन पास होता है रेजोल्यूशन नंबर 47 ऑन 20 अप्रैल 21 अप्रैल 1948। सो इस रेजोल्यूशन को भी याद रखना, रेजोल्यूशन नंबर 47, ये पाकि-, इंडिया पाकिस्तान के डिस्प्यूट का रेजोल्यूशन नंबर है। सो डायरेक्टली ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। So the UN resolution was non binding on the India and Pakistan, और जो रेजोल्यूशन है वो नॉन बाइंडिंग है, नॉन बाइंडिंग है इंडिया पाकिस्तान पर। सो आखिर क्या है इस रेजोल्यूशन में? सो, इस रेजोल्यूशन में यह है कि पहले तो पाकिस्तान से बोला है कि Pakistan is the aggressor in the states. So वो इसमें रेजोल्यूशन मान लेते हैं कि जो जो एग्रेशन स्टार्ट किया था वो पाकिस्तान की तरफ से आया था। So Pakistan is the aggressor in the state and पाकि-, और इस दूसरी बात यह है कि Pakistan has to vacate all the occupied territory in the state and hand over the vacate territory to India. और इसमें बोला जाता है कि पाकिस्तान जो भी टेरिटरी हटियाई है, हथियाई है वो इंडिया को वापस दी जाए and hand over to vacated territory to India. So इसमें ये जो टेरिटरी पाकिस्तान ने जो हथियाई है, जो कब्जे में लिया है, लीगल ऑक्यूपेशन है, वो वापस इंडिया को दी जाए। और इसमें बोला है, इस तीस, उसमें बाद में बोला है कि India has to remove all all its forces leaving aside enough to maintain law and order. मतलब इंडिया को ये बोला गया है कि उसमें से कुछ, मतलब इंडिया को बोला है कि अपनी जो फोर्सेज है वहाँ से कुछ फोर्सेज अपनी हटा सकते हैं, बट कुछ फोर्सेज वहाँ पर रहनी भी चाहिए बिकॉज उसको ताकि लॉ लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सके। मतलब इंडिया से सिर्फ इतना बोला कि जितनी इतनी मतलब सारी फोर्सेज को वहाँ पर नहीं है, सिर्फ कुछ ही फोर्सेज को वहाँ पर रहने दें ताकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन कर सकें। सो ये सारा पूरा रेजोल्यूशन जो भी है इंडिया के फेवर में ही था। और इसमें भी बोला कि India to conduct a plebiscite in the state. Plebiscite का मतलब एक रेफरेंडम किया जाए, वहाँ के रहने वाले लोगों से पूछा जाए पूछा जाए कि आप किसकी तरफ जाना पसंद करोगे, इंडिया की तरफ जाना या पाकिस्तान की तरफ। उस सो ये मतलब होता है प्लेबिसाइट का, रेफरेंडम ही इसको बोला जाता है एक तरह का। सो, ये पूरा जो रेजोल्यूशन है वो इंडिया के फेवर में ही है। उसमें पाकिस्तान को मान लिया जाता है कि वो एग्रेसर है, पाकिस्तान को बोला जाता है कि जो लैंड अपने ऑक्यूपाइड किया गया, इलीगल ऑक्यूपेशन है, वो इंडिया को वापस किया जाए। और इंडिया से सिर्फ इतना बोलता है जो फोर्सेज है उतनी ज़्यादा फोर्सेज ना, बस लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए ही फोर्सेज को मेंटेन किया जाए। सो, ये इंडिया के फेवर में पूरा रेजोल्यूशन था। इसके अलावा जो प्लेबिसाइट है वो अब तक क्यों हैपन नहीं होता, ये एक पॉइंट आ जाता है। सो, इसकी एक मेन रीज़न ये है कि पाकिस्तान हमेशा बोलता रहता है, मतलब ये एक मेन रीज़न है कि पाकिस्तान को बोला गया कि उस एरिया को जो जो एरिया उसने किया वो इलीगल ऑक्यूपेशन किया उसको पहले खाली किया है, टाइम ऑक्यूपेशन जो भी, बट उसने कभी भी उस एरिया को खाली नहीं किया जो पाकिस्तान को बोला गया रेजोल्यूशन। बट सो इसी चीज़ को देखते हैं, as nearly one third of the state Jammu Kashmir is still under the occupation of Pakistan. So so Jammu Kashmir का जो वन थर्ड है वो अभी भी अभी भी किसके अंडर है, पाकिस्तान के अंदर है। So it is non compliance of the condition to leading to plebiscite. So अभी जो कंडीशन है उस चीज़ को देखते हुए प्लेबिसाइट के अभी जो फेवर में नहीं, मतलब जो प्लेबिसाइट होगा वो एक तरह का मतलब ठीक नहीं होगा, जो एक होना चाहिए ना प्रॉपर प्लेबिसाइट वो एक तरह वो नहीं होगा, प्रॉपर प्लेबिसाइट नहीं होगा, बिकॉज अभी जो वन थर्ड एरिया है वो अभी भी पाकिस्तान के अंडर है। सो इस तरह इस चीज़ को देखते हुए, इन कंडीशन को देखते हुए प्लेबिसाइट करने की अभी कंडीशन नहीं है। इसके अलावा agreement relating to ceasefire line in J and K. So J N K मतलब jammu kashmir ceasefire line भी इसमें उसमें इस्टेब्लिश की जाती है। So military representative of the India and Pakistan met together in Karachi, मतलब जो इंडिया पाकिस्तान के जो भी मिलिट्री रिप्रेजेंटेटिव थे वो कराची में मिलते हैं 18 से लेकर 27 जुलाई के बीच में 1949 में, under the auspicious of the truce sub committee of United, मतलब यूनाइटेड नेशन की कमेटी थी जिसको ट्रूस सब कमेटी बोला जाता है और उसको शॉर्ट में बोला जाता है तो उसको कराची एग्रीमेंट भी बोला जाता है। सो इस चीज़ को भी याद रखना, कराची एग्रीमेंट के अंडर इंडिया पाकिस्तान के मिलिट्री रिप्रेजेंटेटिव मिले थे 1949 में। सो यहाँ इसी सो यहीं पर ही सीज़ फायर लाइन की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी, मतलब पता चला था सीज़ फायर लाइन कहाँ से कहाँ तक है। सो ये उस टाइम का ये मैप है, तो इतना क्लियर नहीं है बिकॉज उस टाइम पे डी एस एल आर नहीं होते थे। सो ऐसे ही मैप की क्वालिटी, पिक्चर की क्वालिटी मिलेगी। सो सो यहाँ पर ये ये वहाँ पर एल सी मतलब L line of control actual वो मिलती है। सो यहाँ पे सीज फायर लाइन का ये इस्टेब्लिश मतलब हुआ था और ये अब तक का, सो इसमें हमें और थोड़ा के लिए पता चलेगा। So so this is L O C line of control, this is L A C line of actual control, this is Shaksgam Shaksgam valley जो पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट में कर दी थी। ये अक्साई चीन जो कि चाइना के अंडर है, इंडिया का एरिया, ये गिलगित वाला एरिया, बल्तिस्तान, ये आज़ाद कश्मीर। सो इस एरिया को बोला गया आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान ने इलीगल ऑक्यूपाइड कर लिया था। सो सो जो सो जो रेजोल्यूशन था जो 47 नंबर का, सो इसी रेजोल्यूशन में बोला कि पहले बोला गया है कि कब पाकिस्तान को ये वाला एरिया खाली करना पड़ेगा और वापस इंडिया को देना पड़ेगा, तभी प्लेबिसाइट जो रेफरेंडम बोला गया तभी होगा होगा उस पूरे एरिया का। उस रेजोल्यूशन में सिर्फ यही बोला गया था। सो, इस चीज़ को देखते हुए वहाँ पर शेख अब्दुल्ला एक पॉलिटिकल लीडर हैं, उस उनके मूवमेंट की भी वहाँ पर स्टार्टिंग होती है। jammu kashmir ये लोकल मतलब वहाँ के जो मूवमेंट है, सो वहाँ से इनकी स्टार्टिंग होती है। So Kashmir first political party, so Kashmir की first political party Muslim Conference was form in 1925। So Kashmir की जो पहली पॉलिटिकल पार्टी थी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, वो कब फॉर्म होती है? 1925 में। इस डेट को भी याद रखना। With Sheikh Abdullah as a president, और जो शेख अब्दुल्ला थे उसके कौन थे? प्रेसिडेंट थे। लेटर बाद में उनका उसका नाम चेंज होता है 1938 में, क्या हो जाता है? National conference. सो पहले क्या नाम था? मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, बाद में हो जाता है नेशनल कॉन्फ्रेंस। 1925 में फॉर्म हुई थी और शेख अब्दुल्ला उसके प्रेसिडेंट थे। सो इस पॉइंट को आप याद रखना। Then National Conference was a secular organisation and and he long association with the Congress, मतलब सेकुलर ऑर्गेनाइजेशन थी और कांग्रेस के साथ एसोसिएशन भी थी इसकी नेशनल कॉन्फ्रेंस की। और इसके अलावा Sheikh Abdullah was a personal friend of some of the leading nationalist leader including, और जो शेख अब्दुल्ला थे वो पर्सनल फ्रेंड मतलब उनके अच्छे खासे रिलेशन भी थे जो नेशनलिस्ट लीडर थे इंडिया के, और इसके अलावा नेहरू के साथ जो जवाहरलाल नेहरू उनके साथ भी अच्छे खासे रिलेशन थे। सो इसमें ये बताया गया है। देन इसके बाद after the Maharaja Hari Singh signed a instrument of accession, जब महाराजा हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया था with the government of India, Sheikh Abdullah जो थे took over as the prime minister of the state of J and K. So उस टाइम जैसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया था उसके उसके बाद ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शेख अब्दुल्ला को एज ए प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया स्टेट ऑफ जे एंड के का। सो, वहाँ पर जो जे एंड के में जो jammu kashmir जो प्राइम मिनिस्टर की जो पोस्ट होती है उस प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट को ही सीएम की पोस्ट बोला जाता है। मतलब जो सीएम की पोस्ट है उसको प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट बोला जाता है। तो इस चीज़ को आप कन्फ्यूजन में ना लेना। सो इस चीज़ को आप याद रखना, 1941 में उनको jammu kashmir का प्राइम मिनिस्टर बना दिया। सो इसके बाद Sheikh Abdullah was against Jammu and Kashmir joining the Pakistan. So Sheikh Abdullah oppose मतलब उनके, उसके अपोज में थे कि jammu kashmir का पाकिस्तान के, पाकिस्तान में ज्वाइन ना होना चाहिए, सो उसके अपोज में थे, मतलब इंडिया के फेवर में थे। But however he took a pro referendum stance and delayed the formal accession to India. But मतलब एक तो वो प्रो रेफरेंडम के स्टैंस में भी थे, लेना चाहते मतलब रेफरेंडम होते, और बाद में जो एक्सेशन जो इंडिया की जो एक्सेशन में जो हो रही थी फॉर्मल एक्सेशन उसको भी डिलेट कर रहे थे। सो इसी को देखते हुए तब प्रो इंडियन अथॉरिटी जो थी डिसमिस द स्टेट गवर्नमेंट, जो स्टेट गवर्नमेंट को बाद में डिसमिस कर देती हैं और बाद में शेख अब्दुल्ला को वो अरेस्ट कर लेती हैं। सो इसको मेन में इस पॉइंट को भी याद रखना। सो मेन इशूज क्या थे? So Pakistan has always claim that Kashmir valley should be part of Pakistan. So Kashmir valley मतलब पाकिस्तान बोलते थे जो कश्मीर वैली है वो पाकिस्तान का पार्ट है। देन इसके अलावा जो कन्फ्लिक्ट जो तीन the conflict related in the three main war जो इंडिया पाकिस्तान के अंदर में हुई थी, कौन कौन सी थी? 1947, 1965, 1971। सो तीन टाइम वॉर हुई है इंडिया पाकिस्तान के बीच में। और a war like situation erupted in 1998 जो कि कारगिल वॉर जो हुई थी वो भी हुई थी। और 1971 वाली तो याद है जिसको पाकि-, ईस्ट पाकिस्तान को तोड़ के बांग्लादेश जो बना गया था, उस चीज़ को आप याद रखना। और कारगिल वॉर में इसमें सारी वॉर इंडिया जीता है, पाकिस्तान एक भी वॉर नहीं जीता, इस चीज़ को आप याद रखना। सो, इसके बाद नाइनटीन फिफ्टीज़ का टाइम आ जाता है, China started gradually occupying the eastern Kashmir, जिसको अक्साई चीन जो बोला गया है। सो, जैसे मैं बताया गया था अक्साई चीन वाला एरिया पाकिस्तान सॉरी चाइना वो ऑक्यूपाई कर लेता है इलीगल तरीके से। और 1962 में India fought war with China, India China के साथ फॉट मतलब एक वॉर लड़ाई करता है जिस चीज़ में चाइना और ज़्यादा एरिया को इंक्रोचमेंट कर देता है। हाउएवर चाइना डिफीटेड इंडिया, और इस वॉर में चाइना इंडिया को डिफीट कर देता है। सो, इसके बाद इस चीज़ को देखते हुए Pakistan ceded the Trans Karakoram tract of Kashmir, जिसको शक्सगम वैली बोला गया है, वो चाइना को गिफ्ट कर देता है। सो, इसी वॉर के बाद सो, एक फिक्स में देखिए जो हम्म, ये शक्सगम वैली, इस वैली को पाकिस्तान चाइना को गिफ्ट कर देता है आफ्टर 1962 वॉर के बाद। और ये है अक्स-, अक्साई चीन जो इलीगल ऑक्यूपेशन किया जाता है चाइना के द्वारा। सो, यही एरिया चाइना के द्वारा इलीगल ऑक्यूपेशन किया जाता था आफ्टर द 1962 वॉर। और शक्सगम वैली जो पाकिस्तान चाइना को गिफ्ट कर देता है। और ये आज़ाद कश्मीर जिसको हम पीओके बोलते हैं, पाकिस्तान, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और यहाँ पर होती है कश्मीर वैली। सो इस चीज़ को आप याद रखना।
देन इसके बाद पॉइंट आता है आर्टिकल 370। सो आर्टिकल 370 ये पढ़ते हैं बिकॉज इस आर्टिकल के अंडर jammu kashmir को कुछ स्पेशल प्रोविजन, कुछ स्पेशल स्टेटस दिए गए थे in compare other states of India. So article 370 included in the Indian constitution. So article 370 को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया गया था। कब किया गया था? अक्टूबर, अक्टूबर मतलब 17 अक्टूबर 1949 में एज ए टेम्प्रेरी प्रोविजन के बेसिस पे इसको अंदर किया गया था, मतलब इंक्लूड किया गया था, which exempt the Jammu and Kashmir from the Indian constitution. मतलब इसमें ये था कि jammu kashmir का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अलग होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से। So it allow it draft its own constitution, मतलब पावर दी गई थी वो अपना अलग से कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट कर सकते हैं, which and restrict the Indian parliament, मतलब इससे इंडियन पार्लियामेंट को जो भी इंडियन पार्लियामेंट के जो रूल है उन वो रेस्ट्रिक्ट किए जाएंगे इस स्टेट में। मतलब इंडियन पार्लियामेंट के जो रूल है वो jammu kashmir में नहीं चलेंगे, मतलब वो इतने अलाउ नहीं होंगे। बट कुछ जो फील्ड है, जो कुछ फील्ड के रूल हैं वो इसमें स्टेट में चलेंगे। जैसे आगे बस बताता हूँ। इन शॉर्ट इसमें बोला है कि it accorded special status to the state, मतलब स्पेशल स्टेटस दिया जाता है स्टेट को, गिविंग द जे एंड के जो jammu kashmir लेजिस्लेचर है free rein to the draft its own law, मतलब उस स्टेट की जो लेजिस्लेचर है वो खुद के रूल्स अपने क्रिएट कर सकती है। मतलब इसमें ये नहीं है कि पार्लियामेंट वहाँ के रूल, जो इंडियन पार्लियामेंट है वो jammu kashmir के लिए रूल क्रिएट करेगी, वहाँ की खुद की लेजिस्लेचर jammu kashmir के लिए अपने लिए रूल अपने क्रिएट करेगी, इसमें ये बोला गया। Except in the area, but इसमें कुछ एरिया छोड़े गए हैं बिकॉज इन एरिया में इंडियन पार्लियामेंट ही उस स्टेट के लिए रूल बनाएगी। जैसे कौन कौन से एरिया है, डिफेंस वाला हो गया, फाइनेंस वाला हो गया, या फॉरेन अफेयर्स हो गए। सो इन एरियाज में इंडियन पार्लियामेंट ही इस स्टेट के लिए लॉ बनाएगी, ना कि jammu kashmir की लेजिस्लेचर। सो इसमें आर्टिकल 370 में बताया गया था। देन इसके अलावा as a result Jammu and Kashmir had its own constitution and flag and penal code. So इसके बाद ही 370 में क्या मिल गया, खुद का कॉन्स्टिट्यूशन मिल गया, खुद का फ्लैग मिल गया, देन इसके इसका खुद का पीनल कोड था। सो ये चीज़ें अलग मिल गई थी इन कंपेयर, मतलब बाकी स्टेट से कंपेयर किए गए हैं जो ऑफ द इंडिया। सो ये चीज़ें jammu kashmir को एक्स्ट्रा मिली गई थी अंडर द आर्टिकल ऑफ 370। और इसके अलावा एक और आर्टिकल था अंडर 35 ए। इस चीज़, इस आर्टिकल में कुछ और पावर्स थी जिसको उसको और मिली थी। सो इस आर्टिकल के अंडर जो इसमें, इसमें क्या मिला था, इसमें था कि it gives power to J and K to declare a class of person जो एक जो वहाँ के पर्सन, मतलब वहाँ के जो पीपल है, जो सिटीजन्स हैं, उसको परमानेंट रेजिडेंट प्रोवाइड कर सकती है इंडिया में रेजिडेंट। मतलब उसमें ये था कि वहाँ के जो रेसिडेंट्स हैं वो स्टेट के परमानेंट रेसिडेंट्स हैं वहाँ के, और जो, जो इंडिया के, जो इंडिया के जो अदर स्टेट्स के हैं वहाँ के लोग उस स्टेट्स में नहीं बस सकते। वहाँ की जो रेसिडेंट्स की जो सिटीजनशिप है ये वहाँ के जो परमानेंट है वहाँ के नहीं सकते, वहाँ के वो लैंड प्रोवाइड, लैंड बाई नहीं कर सकते। ऐसे काफ़ी सारे उसमें प्रोविज़न थे इस आर्टिकल 35 ए में। सो, इसमें और भी दे रखा है, it also empower the government to give such personal special rights and privilege to in matters of. So in 35 और भी स्पेशल पर्सनल राइट्स थे जो और प्रोवाइड किए थे, लाइक पब्लिक एम्प्लॉयमेंट। सो इस स्टेट, सो स्टेट jammu kashmir के जो स्टेट्स के जो सिटीजन हैं उनको ये स्पेशल दिया गया। बाहर के उन बाहर और जो स्टेट्स में जो आने वाले जो बाहर के स्टेट्स के पीपल हैं उनको ये चीज़ें प्रोवाइड नहीं की जाएंगी। सो ये अलग था। पब्लिक एम्प्लॉयमेंट उनका अलग होगा, acquisition of immovable property in the state, settlement in different part of state, access to the scholarship, voting rights, other such aids the state government might provide. So land वाले राइट हो गए, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट हो गई, वोटिंग राइट्स हो गए, ये सब सो उन्हीं को प्रोवाइड किए गए जो उस जम्मू एंड कश्मीर के रेसिडेंट को परमानेंट सिटीजन है उनको प्रोवाइड की जाएंगी, ना कि जो बाहर से जो आने वाले उनको चीज़ दी जाएगी। सो इसमें ये था। बट इसके अलावा there is a section of people outside the J&K that believe that special status of the state conferred by Article 370 does not allow full integration of the state India. So ऐसे कुछ सेक्शन ऑफ पीपल में तो कुछ पीपल थे जो उन पीपल का सेक्शन था वो सोचते थे कि जो आर्टिकल 370 जो दिया गया है उस चीज़ को देख, उस चीज़ की वजह से उस जो jammu kashmir है वो पूरी तरह इंडिया के अंदर इंटीग्रेट नहीं हो पा रहा, ऐसा उन पीपल का सोचना। इसके अलावा this section feel that article 370 should and therefore be revoked and J and K should be like any other state of India. So इसमें उनका मानना ये था जो आर्टिकल 370 है उसको रिवोक कर देना चाहिए, उसको हटा देना चाहिए और जम्मू और जो jammu kashmir है शुड लाइक और बाकी अदर स्टेट की तरह jammu kashmir को भी इंडिया में इंटीग्रेट कर देना चाहिए पूरी तरीके से, जो पूरी तरीके से नहीं था पहले। सो, अब इसमें आप पॉइंट में देखते हैं जो पॉलिटिक्स जो होती है आफ्टर द 1948। सो 1948 के बाद बाद में जो भी पॉलिटिक्स होती है jammu kashmir में उस चीज़ को देखते हैं। So after taking over the prime minister Sheikh जो से, जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन होता है तो शेख अब्दुल्ला को जो jammu kashmir का प्राइम मिनिस्टर बना देता है। सो उसमें ये बोला गया, so Sheikh Abdullah initiated major land reform and other policies which benefit ordinary people. So जैसे ही वो प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं वहाँ पर लैंड रिफॉर्म लाते हैं, मेजर लैंड रिफॉर्म लाते हैं, कुछ अदर पॉलिसीज भी होती हैं जो वहाँ के जो ऑर्डिनरी पीपल हैं उनको बेनिफिट करती है। बट But there was a growing difference between him and the central government. तो इस चीज़ को देखते हुए जो स्टेट गवर्नमेंट थी और जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उनके बीच में कुछ डिफरेंस, डिफरेंस इंक्रीज होते हैं। So but about the position of the Kashmir status, so Kashmir के स्टेटस को लेके डिफरेंस इंक्रीज होते हैं। He was dismiss in the 1953 और उनकी जो उनको डिसमिस कर देता है 1953 में उनको डिसमिस किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। And kept in the detention for a number of the year, और उनको डिटेंशन में उनको जेल भी भेजा जाता है काफ़ी बार। इसके अलावा during most of the period between 1953 to 1974 the Congress party exercise a lot of influence on the politics of state. मतलब इसमें बोला गया कि 1953 से लेके 1974 तक जो कांग्रेस पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी थी जो भी स्टेट्स की जो पॉलिटिक्स में उसको काफ़ी बार उसने मतलब इन्फ्लुएंस किया गया है, इसमें ये बोला गया। इसके अलावा the eight, eight truncated national conference, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी माइनस मतलब शेख अब्दुल्ला के अला-, अलावा जो भी एक और नेशनल कॉन्फ्रेंस थी remain the power with active support of Congress, मतलब कांग्रेस के सपोर्ट के द्वारा उसको पावर में लाया गया for the some time, but later it merge with the Congress. बाद में ये, ये जो पार्ट था पार्टी है नेशनल कॉन्फ्रेंस जो शेख अब्दु-, शेख अब्दुल्ला के बिना थी उसको बाद में ये कांग्रेस के साथ मर्ज हो जाती है, इसमें ये बोला गया है। देन इसके अलावा in meanwhile there was a several attempt to reach an agreement between Sheikh Abdullah and government of India. ऐसे काफ़ी सारे मूवमेंट आते हैं जिसमें शेख अब्दुल्ला और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में एग्रीमेंट साइन होते हैं, एग्रीमेंट फाइनल होते हैं। एंड फाइनली उन्नीस सौ चौहत्तर में, 1974 में Indira Gandhi reached an agreement with Sheikh Abdullah and he became the chief minister of state. ऐसे ही फिर बाद में फाइनली 1974 में इंदिरा गांधी और शेख अब्दुल्ला के बीच में एग्रीमेंट साइन होता है और बाद में शेख अब्दुल्ला जो होते हैं jammu kashmir के चीफ मिनिस्टर बन जाते हैं, इसमें ये बोला गया 1974 में। देन इसके बाद शेख अब्दुल्ला 1982 में डाइड हो जाते हैं, मतलब मर जाते हैं उनकी, मतलब 1982 में उन अब्दुल Sheikh Abdullah died and the leadership of the national conference, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो लीडरशिप थी उनके बेटे के पास, उनके बेटे को ट्रांसफ़र हो जाती है। वो कौन, उनके बेटे का नाम होता है Farooq Abdullah, who became the chief minister. उनके बाद चीफ मिनिस्टर jammu kashmir कौन बनते हैं? फारूक अब्दुल्ला, जो कि सन होते हैं शेख अब्दुल्ला के। So it was in the environment that the 1987 assembly election took place. So 1987 में असेंबली इलेक्शन होते हैं and the official result shows that a massive victory for the National Conference and Congress alliance with Farooq Abdullah return as the मतलब 1987 जो असेंबली इलेक्शन होते हैं उसमें मैसिव मैसिव विक्ट्री देखने को मिलती है जो नेशनल कॉन्फ्रेंस एंड प्लस जो कांग्रेस पार्टी के जो अलायंस हुआ था और जिसमें फारूक फारूक अब्दुल्ला को एज ए चीफ मिनिस्टर बनाया जाता है। सो ये था। देन इसके अलावा 1989 में 1989 में State had came in the grip of militant movement. तो उन्नीस सौ नवासी में से, से स्टार्ट में ही स्टेट मिलिटेंट मूवमेंट में इसका मतलब शिकार होता है। वहाँ पे मिलिटेंट मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने लगता है। And it around the cause of separate Kashmiris nation. उनका काफ़ी ऑब्जेक्टिव एक रहता है कि वो एक सेपरेट कश्मीरी नेशन बनाना चाहते हैं। So the insurgent got moral, material and military support from, और ये सब वो जो सेपरेट जो मिलिट्री सो जो मिलिटेंट मूवमेंट था वो कहाँ से उसको सपोर्ट मिला था? पाकिस्तान की तरफ से। सो मोरल, मटेरियल और मिलिट्री सपोर्ट सब मिल रहा था पाकिस्तान की तरफ से। So the balance of the influence and decisively tilted in the Pakistan in favour of the late nineteen eighties. So the people of the sympathy no longer with the Indian. So इस चीज़ को मतलब इसमें ये था जो पीपल की जो सिंपैथी थी और जो बैलेंस था, जो फेवर था, वो पाकिस्तान, पाकिस्तान, वो पाकिस्तान की तरफ टिल्टेड होता जाता और जो इंडियन की तरफ, इंडियन की तरफ के सब जो सिंपैथी थी वो कम होती जा रही थी। So it had been nineteen eight forty seven, nineteen forty eight लेके nineteen sixty five, nineteen seventy one इस ये टाइम था जब वहाँ की लोगों की जो सिंपैथी थी पाकिस्तान की तरफ ज़्यादा थी। सो, इसके बाद the terrorist and the militant drove out almost all the Hindus from the Kashmir valley. मतलब जो टेररिस्ट जो थे या जो मिलिटेंट जो थे कश्मीर वैली से, वहाँ से जो कश्मीर वैली थी वहाँ से हिंदूज़ को वहाँ से निकाला जा रहा था। सो इस चीज़ में, इस, इसमें ये बताया गया है। देन इसके अलावा ensuring that the future plebiscite, और बोलते थे वो बाद में फ्यूचर मतलब प्लेबिसाइट होगा if it happen it be meaningless. So इसमें ये बोला है कि वहाँ से तो हिंदूज़ को निकाला जा रहा था, उसमें यह है कि अगर जो भी फ्यूचर जो प्लेबिसाइट होता है वो एक मीनिंगलेस होता है, बिकॉज वहाँ की जो जो ज्योग्राफी है, जो डेमोग्राफी है, वो काफ़ी बिल्कुल चेंज होता जा रहा है, बिकॉज वहाँ से पाकिस्तान के जो पीपल हैं वहाँ पे बसाए जा रहे हैं। सो ये बोला गया। So India impose the arm force, इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया आफ्सा एक्ट को वहाँ पर इम्पोज कर देता है jammu kashmir में। कब करता है? नाइनटीन नाइन्टीज़ में। So India impose AFSPA act, जिसको arm force special power act बोला गया है, इम्पोज कर देता है jammu kashmir में इन नाइन्टी बाई नाइनटीन नाइन्टीज़ में। सो ये क्या होता है? So AFSPA act is a parliamentary act होता है जिसमें इंडियन की जो आर्म फोर्स है या जो स्टेट और पैरामिलिट्री फोर्स है उनको एक स्पेशल पावर प्रोवाइड की जाती है इन एरियाज लाइक जो भी डिस्टर्ब एरियाज होते हैं जो कि jammu kashmir की तरह होते हैं या नॉर्थ ईस्ट में तो होते हैं। सो इन एरियाज में जो इंडियन की आर्म फोर्स है या जो पैरामिलिट्री फोर्स होगी या स्टेट की जो पुलिस होगी, सो उनको स्पेशल पावर प्रोवाइड की जाती है। सो इस चीज़ का ऑब्जेक्टिव होता है कि आफ्सा एक्ट मतलब अफ्सपा एक्ट का ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि वहाँ की जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको मेंटेन किया जाए, जो डिस्टर्ब एरिया, जो डिस्टर्ब एरियाज है वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया जाए। सो इसका मेन ऑब्जेक्टिव बस यही है। सो For a number of year the state was under president rule, मतलब काफ़ी सालों तक तो वहाँ जो स्टेट है वो प्रेसिडेंट रूल के अंडर भी रहा है और आर्म फोर्स के जो अफसर एक्ट है उसके अंडर भी रहा है। So throughout the period of 1990 Jammu Kashmir experience violence at the hands of the insurgent and through army action. So 1990 के बाद भी jammu kashmir काफ़ी सारी चीज़, मतलब jammu kashmir ऐसे काफ़ी सारे वॉयलेंस को फेस करता है, इंसर्जेंट्स वाले वॉयलेंस को फेस करता है। सो, और आर्मी एक्शन भी वहाँ पर इन सब, और जो इन चीज़ को देखते हुए आर्मी एक्शन होता है वो भी फेस करता है। सो, यहाँ इस, इस टाइम के बाद ही jammu kashmir काफ़ी डिस्टर्ब फील करता है। दो सो अब देखा जाए तो करंट, करंट स्टैंड क्या है इंडिया का jammu kashmir को लेके, मतलब अभी बिफोर द आर्टिकल 370 में उसमें बोला, उसमें बोला है कि नो मोर मीडिएशन, मतलब इंडिया बोलता है कि अब वो कोई भी मीडिएशन नहीं माँगता, मतलब no more mediation with, with the UN और एनी अदर थर्ड पार्टी। मतलब इंडिया मना करता है कि ना ही अब वो यूएन की मीडिएशन लेगा, ना ही किसी थर्ड पार्टी की मीडिएशन लेगा। देन इसके अलावा India and Pakistan should resolve issue through bilateral talks और agreement by the Shimla agreement. मतलब इंडिया बोलता है कि इंडिया कश्मीर का इशू को इंडिया और पाकिस्तान के साथ एज ए बाय, मतलब किसके द्वारा सॉल्व करा जाए, बायलैटरल टॉक्स के द्वारा बैठ के, मतलब बातचीत करके, और जो, और जो शिमला एग्रीमेंट में चीज़ें बताई गई हैं उसके अकॉर्डिंग इस चीज़, इस इसको फॉलो मतलब रिजॉल्व करना चाहेगा। और इसके, और इसके अलावा ये बोलता है कि no plebiscite happening in Kashmir, मतलब कोई भी प्लेबिसाइट कश्मीर में हो, नहीं होगा जब तक, जब तक पाकिस्तान जो भी जो सिचुएशन जो थी वहाँ पर जो कश्मीर में, वो जब तक उस सिचुएशन को रिवर्स नहीं कर देता बैक टू बात जो 1947 में जो थी, लाइक टेरिटरी हो गई या जो डेमोग्राफिक्स थे अब जो अब तक काफ़ी चेंज हो गए हैं। सो जब तक ये टेरिटरी और जो डेमोग्राफी जब तक चेंज नहीं होंगी तब तक कोई भी प्लेबिसाइट नहीं होगा, जी ऐसा इंडिया का कहना है। सो ये इंडिया का अब तक अब का करंट स्टैंड है फॉर द jammu kashmir और स्पेशली कश्मीर। सो और वहाँ पर कुछ सेपरेटिस्ट की भी डिमांड थी। सो सेपरेटिस्ट के अलग-अलग सेक्शन थे, तो उन अलग-अलग सेक्शन की अलग-अलग डिमांड की। लाइक उनका एक सेक्शन तो ये बोल रहा था कि कश्मीर को एज ए सेपरेट नेशन बना जाए और जो कि इंडिया पाकिस्तान दोनों से अलग हो। ये एक मतलब उस सेक्शन का एक सेक्शन बोला, उस सेपरेटिस्ट का एक सेक्शन बोला, और ऐसे ही सेपरेट का दूसरा सेक्शन बोल रहा है कि <coughs> सॉरी, सो ऐसे ही उस सेक्शन का सेपरेट का दूसरा सेक्शन बोल रहा है कि कश्मीर को पाकिस्तान के साथ मर्ज कर दो, और उसका तीसरा सेक्शन बोल रहा है सेपरेटिस्ट का कि कश्मीर को फुल ऑटोनॉमी दी जाए और उसको इंडियन यूनियन के साथ या इंडिया के साथ जोड़ दिया जाए। मतलब ये तीन सेक्शन बोल रहे हैं हम सेपरेटिस्ट के, तो तीनों के अलग-अलग डिमांड है। अब जो प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, सो अब प्रेजेंट सिचुएशन देखा जाए कि 5 अगस्त 2019 को जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह अनाउंस करते हैं राज्यसभा में, जो कि अपर हाउस है इंडियन पार्लियामेंट का, बोलते हैं कि that the president of India has issued the constitution, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन एप्लीकेशन टू jammu kashmir जो ऑर्डर था उसमें जो अंडर द आर्टिकल 370 उसको सुपरसीड करता है कॉन्स्टिट्यूशन को। सो इसी चीज़ को देखते हुए जो होम मिनिस्टर हैं वो आर्टिकल 370 को रिपील कर देते हैं 5 अगस्त को ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विद द जो कि जो कि स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड करता है जे एंड को। सो इस चीज़ को आप याद रखना कि अब जो आर्टिकल 370 है उसको रिपील कर दिया गया है। सो अब जे एंड के जो jammu kashmir है अब बाकी नॉर्मल स्टेट्स की नॉर्मल या यूटीज़ की तरह ही है। So government also decide to bifurcate the state, और गवर्नमेंट ने ये भी सोचा है कि उस स्टेट को बाइफर्केट कर देता है किस दो भागों में, दो यूटीज़ में, यूनियन टेरिटरीज इसको बोला। तो पहले एक यूनियन टेरिटरीज कौन सी होगी, जम्मू एंड कश्मीर, और दूसरी होगी लद्दाख। सो jammu kashmir वाली लेजिस्लेचर होगी और लद्दाख वाली जो होगी विदा बिना लेजिस्लेचर की होगी। सो ये बोला गया है, हमारे होम मिनिस्टर ने ये बोला गया। सो इसके अलावा back in the valley three of the jammu kashmir most prominent politician के, जब ये 370 रिपील किया जा रहा था, जो कम जो jammu kashmir जो तीन प्रोमिनेंट पॉलिटिशियन के लाइक महबूबा मुफ्ती हो गए, उमर अब्दुल्ला हो गए या सज्जाद लोन, उनको हाउस अरेस्ट में लिया ला, उनको हाउस अरेस्ट में ले लिया गया with a massive security buildup in the state. जैसे ही 373 रिपील किया गया, उसको हटाया गया। सो इसके अलावा internet service and mobile service have been suspended in several places and all public gathering are banned in Srinagar district as section 144 for imposed from the midnight. So ये सारे चीज़ें स्टेप लिए गए जब 373 रिपील्ड किया गया। सो वहाँ के जो पॉलिटिशियन उनको हाउस अरेस्ट में ले गए हैं, 144 वहाँ पर इम्पोज की गई और वहाँ की जो इंटरनेट सर्विस थी वहाँ पर वो हटाई गई। सो ये सारे स्टेप लिए गए जब आर्टिकल 370। सो अब ये नया मैप है jammu kashmir का। सो पहले ये पूरा था, अब यहाँ से ये jammu kashmir जो ये एक यूनियन टेरिटरीज थी जहाँ पर लेजिस्लेचर होगा, इस चीज़ को याद रखना। और ये है लद्दाख वाली टेरिटरी जहाँ विदाउट क्या होगा, विदाउट लेजिस्लेचर होंगे। सो इस चीज़ को पॉइंट को आप याद रखना, मतलब ये लेजिस्लेचर के साथ है, ये विदाउट लेजिस्लेचर के साथ है। So this is the latest map of jammu kashmir and Ladakh, इस पॉइंट को आप याद रखना। देन इसके अलावा द टू न्यू यूनियन, जो दो नई यूनियन टेरिटरीज हैं, came into existence on the 31 October 2019, which was celebrated as the National Unity Day. So ये जो यूनियन टेरिटरीज थी वो कब इसमें आई थी, एग्जिस्ट में आई थी, 31 अक्टूबर 2019 को। और उस दिन को हम किसकी तरह सेलिब्रेट करते हैं, नेशनल यूनिटी डे की तरफ। So first anniversary of the article 370 abrogation marked with the grand celebration of Jammu का। सो जो आर्टिकल 370 की जो फर्स्ट सेलिब्रेशन, जो फर्स्ट एनिवर्सरी थी उसको सेलिब्रेट किया गया, ऐसा ये न्यूज आर्टिकल कट आउट है, इसमें बोला गया है। सो इसके अलावा एक मेन पॉइंट ये भी है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो एलजी जो है jammu kashmir के अभी तक दो हैं। सो पहला कौन रह चुके हैं? पहले हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, जिनको जी सी मुर्मू भी बोला गया, ये पहले हैं। तो इस पॉइंट को आप याद रखना। सो एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि jammu kashmir के पहले एलजी कौन थे। अब जो रिसेंट में जो अभी भी हैं उनका नाम है मनोज सिन्हा, ये दूसरे हैं। सो इसको याद रखना। ये जो भी एलजी है जो अपॉइंट किसको द्वारा किए जाते हैं, ये प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। और प्रेसिडेंट हमारे कौन है? रामनाथ कोविंद। ऐसे ही एलजी है गौ लद्दाख के, और एलजी अभी लद्दाख के पहले कौन है जो अभी भी यही है? राधा कृष्णा माथुर। सो इन पॉइंट को आप याद रखना। इसके अलावा यूएसए के जो अभी प्रेसिडेंट है जो अब हटने वाले हैं, वो हमेशा बात बोलते रहते हैं कि मैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एज ए मीडिएटर का काम कर सकता हूँ, as a Trump retreat for to mediate Kashmir dispute. So Kashmir dispute dispute को लेकर बोलते हैं कि मैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एज ए मीडिएटर का काम कर सकता हूँ, जो, जो कि इंडिया पूरी तरीके से इस चीज़ को मना कर देता है। बिकॉज इंडिया ने बोल रखा है कि इंडिया खुद, इंडिया खुद पाकिस्तान के साथ मिलकर एज ए बायलैटरल टॉक के बायलैटरल टॉक लेकर इस कश्मीर के इश्यूज़ को खुद मतलब खुद सॉल्व, सॉल्व करेगा और किसी भी थर्ड पर्सन या, या यूएन का इसमें साथ नहीं लेगा। सो ये बोला है। सो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।